दोस्तों, जय माता की राधे राधे आप सभी को। आज के इस ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है और आज का ये ब्लॉग मैं सुबह की पूजा से स्टार्ट कर रही हूँ। आज हमारे लिए बहुत ही स्पेशल डे है और वो मैं आगे बताती हूँ आप सबको। जो मेरा रील वीडियो देखे हैं वो तो समझ ही चुके होंगे। तो बस यहाँ पे मेरा अच्छे से पूजा सेवा भोग आरती सब हो चुका है। मैंने सोचा सबसे पहले आप सबको अच्छे से दर्शन करा दूँ, क्योंकि जब से मैं गाँव गई थी आप सबको भी दर्शन नहीं मिला था। तो यहाँ पे सभी का पूजा सेवा हो चुका। आज भोग में फर्स्ट टाइम इस सीज़न का मैं चेरी लगाई हूँ भोग में, और सभी का आप सब अच्छे से दर्शन कर लीजिए। तीनों लड्डू गोपाल उस घर पे थे तो कल उनको मैं लेके आई हूँ। इन लोग को इधर भोग लग गया और माधव इधर बैठे हैं और बैठ के इनको स्नान करा के मैं बैठा दी हूँ, लेकिन अभी मैंने इनका कपड़ा वगैरह नहीं पहनाई हूँ और भोग इनको भी रख दी हूँ चेरी का, तो ये भी अपना खा रहे हैं। तो यहाँ पे हम दोनों जन माता रानी और सभी भगवान जी से आशीर्वाद मांग रहे हैं, क्योंकि आज हमारे लिए खास दिन ये है कि हमारा एनिवर्सरी है। तो आप सभी बड़ों से मैं पैर छू के आशीर्वाद मांग रही हूँ, छोटों से ढेर सारा प्यार। अब मैं चल रही हूँ माता वैष्णो देवी का दर्शन करने के लिए, आप सबको खूब अच्छे से दर्शन भी कराने वाली। तो ये माँ वैष्णो देवी का मंदिर जैसे कि जम्मू में है उसी तरीके से सेम टू सेम डुप्लीकेट, या फिर आप उनका मिनी वैष्णो देवी भी बोल सकते हैं। बहुत अच्छा है ये मंदिर। अब मैं आप सबको अंदर से पूरा अच्छे से दिखाऊंगी। तो अब मैं यहाँ पे पहुँच चुकी हूँ और यहाँ पे जो बाहर प्रसाद मिलता है इसको मैंने ले ली हूँ चढ़ाने के लिए। और उसके बाद यहाँ पे देखिए गौमुख बना है हाथ धोने के लिए, बहुत अच्छा लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा ले ली हूँ। यहाँ पे हाथ पैर धो के और पानी छिड़क लिए। उसके बाद अब हम चल रहे हैं मंदिर में। ये मंदिर का गेट है, पहाड़ों के जैसे बना हुआ है सीन इसका, और बहुत अच्छा लगता है, सेम टू सेम बना है। ये गुफा के अंदर हम लोग एंट्री कर लिए हैं और इसको अंदर जाने के बाद गर्भ गुफा आ गया। तो ये है गर्भ गुफा। ये पतली सी गुफा बनी हुई है, सेम टू सेम जैसे वहाँ पे दर्शाया है ना वैसे ही दर्शाया है। जो मलाड में आए होंगे उनको पता होएगा और जो नहीं आए उनके लिए मैं अच्छे से दिखा रही हूँ। तो देखिए एकदम झुक झुक के पतली सी गली है, इसमें से जाना रहता है और जाने के बाद गर्भ गुफा में से यहाँ निकल रहे हैं ना, तो निकलने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है। तो बहुत आराम से इसमें धीरे धीरे करके आप बैठेंगे, फिर थोड़ा सा अपनी बॉडी को टेढ़ा करके सुला के फिर बाहर निकल पाएंगे। तो हम लोग दोनों जन अपना निकल गए और थोड़ा सा जो मोटे हैं ना उनको निकलने में थोड़ी दिक्कत भी होती है। तो बस अब हम लोग गुफा में से बाहर निकल गए और माता वैष्णो देवी का दर्शन कर रहे थे। तो दूर से थोड़ा सा मैंने ले ली थी और आगे लिखा था कि फ़ोटो खींचना अलाउड नहीं, इसके लिए थोड़ा सा मैंने ली हूँ, बहुत अच्छे से दर्शन कर ली हूँ। उसके बाद यहाँ पे एक शिवलिंग रखा था, यहाँ पे अभिषेक हो गया। ये दान पेटी है, यहाँ पे जो हमको भगवान के नाम पे चढ़ाना था वो चढ़ा दिए और उसके बाद प्रसाद चढ़ा दिए पंडित जी। ये माँ काली का मतलब एक मंदिर वहीं पे बना हुआ तो वो दर्शन किया। अब हमको बाहर निकलने के लिए ऊपर चढ़ाए थे, ऊपर जाके ये सीन मैं आप सबको दिखा रही हूँ। अब यहाँ से मैं नीचे आऊँगी फिर बाहर निकलेंगे, थोड़ा सा ऊपर जाना है फिर नीचे आना है बाहर निकलेंगे। तो मैं नीचे जा रही हूँ। जब आप नीचे जाएंगे तो दोनों साइड में नौ दुर्गा का मतलब पूरा बनाया हुआ है। तो एक साइड में इधर पूरा देवी है और एक साइड में इधर देवी है। तो बहुत सारी यहाँ देवी मतलब यहाँ पे बैठी हुई थी और बहुत सुंदर लग रही थी। सब एक ही में का कपड़े पहने थी और बहुत अच्छा लग रहा था। नवरात्रि में ना यहाँ पे बहुत भीड़ होता है, बहुत लोग आते हैं। जस्ट इसी के बाजू में गुरुद्वार बना है। इसमें जैसे बाबा साहब आम्बेडकर, दत्त गुरु और साईं बाबा सभी गुरुओं का यहाँ पे गुरुद्वार के जैसा लगा हुआ है और ये भी बहुत अच्छा लग रहा था। उसके बाद मैं आ गई हूँ यहाँ पे पर्ची कटवाते हैं, चंडी पाठ, दुर्गा पाठ कुछ करवाने के लिए, तो उसका पर्ची मैंने कटवाई। उसके बाद हम लोग ने प्रसाद लिए, यहाँ से निकले और बहुत प्यास लगी थी, रास्ते में पानी वगैरह पी के अपने दुकान पे मैं पहुँच गई। ये है हमारा दुकान, कई वीडियो में मैं दिखा चुकी हूँ। तो यहाँ पे मैं आती हूँ ना तो ढूंढती हूँ कि कौन सी मोती मेरे भगवान जी के लिए है। तो मैं थोड़ा यहाँ पे बैठी थी, चाय वाय पी और रेस्ट की, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा ठंडा लग रहा था, एसी चालू था। तो उसके बाद अभी मैं मोती पसंद कर रही थी कि मेरे राधा कृष्णा माता रानी के लिए कुछ मिल जाए। तो बस ये मोती एक बारीक बारीक सी ना मुझे बहुत अच्छी लग रही थी, तो मैंने सोची चलो इसमें का दो तीन लर ले लेती हूँ, क्योंकि ये सब साड़ियाँ अलग अलग ज्वेलरी में जो मोती लगती है मेरे यहाँ ये दुकान पर सब बिकती है। घर का भी मैन्युफैक्चर होता है और बाहर का भी माल इसमें चाइना का भी बिकता है। तो ये चाइना की मोती है और बहुत अच्छी लग रही थी, इसकी शाइनिंग बहुत सुंदर है। देखिए कितनी छोटी छोटी मोती है और बहुत सुंदर है। इसको मैंने ले ली हूँ कि मेरे भगवान जी को काम देगा। बस उसके बाद मैं घर के लिए निकल पड़ी हूँ। लगभग डेढ़ बजे के करीब मैं दोपहर को घर पे पहुँच गई और ये भगवान जी को मैंने पोशाकें चेंज कर दी, क्योंकि ये जो मैंने ड्रेस अपने में का मैचिंग पहनाई थी यही मैंने इनको पहना दी। और इसका मैंने रील वीडियो भी एक बनाई थी और ये पोशाक मैंने इसी कपड़े के बाही से बनाई ही, ये भी मेरे चैनल पे वीडियो अपलोड है, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख लिया। और इसमें कैसे लग रहे हैं आप सब कमेंट करके ज़रूर बताना। तीन लोग को थोड़ा सा मैंने भोग पानी सब खिलाई विलाई हाथ मुँह धुलने के बाद, उसके बाद माधव को ना मैं वैसे ही नला के चली गई थी, तो इनको मैं कपड़े पहनाने में लग गई हूँ। तो यहाँ पे कपड़े वगैरह मैंने पहनाए इनको अच्छे से। तो ये वाले भगवान जी का पूरा मेकअप निकल गया था, ये भी मैंने की अभी दोपहर को। अब मैं आप सबसे रात को मिल रही हूँ। तो हर एनिवर्सरी को मैं भगवान जी के लिए कोई अच्छी सी मिठाई मंगाती हूँ। तो ये है रसगुल्ला रबड़ी, बहुत अच्छा कुल्हड़ में आती है। तो ये वाला मिठाई आया था। सभी भगवान जी को मैं अलग अलग भोग लगा दी, एक एक निवाला खिला दी हूँ। और मुझे उस घर से फ़ोन आया था कि उसी घर पे आ जाओ, कुछ सरप्राइज़ रखा है। तो इनको खिलाने के बाद मैं आ गई हूँ अब ऊपर मतलब तैयार होने के लिए। बस तैयार होके अब मैं चलिए उस घर पे आप सबसे मिल रही हूँ। तैयार क्या उसी कपड़े में थोड़ा सा बाल उल झाड़ ली, अब मैं जा रही हूँ। तो बस मैं यहाँ पे आ गई हूँ और मेरे लिए लाइट बंद है और दरवाज़ा बंद है और बोल रहे हैं पापा मम्मी साथ में आना। बच्चे लोग ने सब अरेंज किया है, ये फर्स्ट बार बच्चे लोग ने सब अपनी तरफ से किया। हम लोग तो नॉर्मल सा ही ऐसे ही करते थे, यानी कि मैं मंदिर जाती हूँ, भगवान का दर्शन करती हूँ, कुछ जो मुझे समझ में आता है कहीं पे दान पुण्य करती हूँ। उसके बाद भगवान को मिठाई का भोग लगा देते हैं और कुछ अच्छे अच्छे घर पे खाना बनते थे, बस इतना ही होता था। पर बच्चे धीरे धीरे बढ़ाते चले जा रहे हैं। तो यहाँ पे बहुत सारा सब डेकोरेशन किए हुए हैं, मैं हम लोग का welcome करके फोड़े। उसके बाद यहाँ पे केक वगैरह सब कुछ आया हुआ था और बहुत सुंदर सा हार्ट शेप में लोग ने सब फुग्गे लगाए थे और बहुत अच्छा लग रहा था। तो अभी इतना सारा जो गिफ्ट रखा है ना, हम लोग का ये गिफ्ट है ब्लू वाला इनका है, और जो सिल्वर कलर में, उसमें मेरा गिफ्ट है। मैं सबसे ज़्यादा खुश हूँ गिफ्ट के चक्कर में कि गिफ्ट खुलेगा, इसमें क्या क्या है। तो बहुत सारे गिफ्ट आए हुए थे और सब लोग ने, बच्चे लोग ने फ़ोटो निकाले और मेरी देवरानी बेचारी बाहर नहीं निकल पाई थी क्योंकि वो जेठ लगते हैं तो हमारे में ऐसे नहीं निकलते हैं, ड्रेस पहनी थी तो बाहर से ही देख रही थी, थोड़ा सा आप सबको साइड में दिख रहा होगा। और बस जब मैं अगर कुछ करूँ और भगवान जी मेरे साथ ना रहे तो ऐसा हो ही नहीं सकता। तो मैंने पहले लेके आई गोविंद को, उनके साथ फ़ोटो वोटो निकलवाई, केक भी दिखाए, उसके बाद उनको मंदिर में बैठा दी हूँ। फिर अब बच्चे लोग ने मिलके हमारे साथ में यानी कि वो लोग ने फ़ोटो वगैरह निकाले, फिर हमारा एनिवर्सरी सेलिब्रेट हुआ। अच्छा लगता है जब बच्चे ये सब चीज़ें करते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है। और पहले तो हम लोग इतना ये सब चीज़ें नहीं करते थे, तो अभी सब केक वगैरह हो गया तो बच्चे लोग ने बोले गिफ्ट खोलने के लिए, तो हम लोग ने अपना अपना गिफ्ट खोले। मेरे पास भी बहुत सारे गिफ्ट अच्छे अच्छे मिले हैं, देवरानी ने दिए और बच्चों ने दिए, इनके पापा भी लेके आए थे, कुछ उधारी भी रखे हैं। अगर आप सबका कमेंट आएगा तो मैं सारे गिफ्ट कल के वीडियो में दिखाऊंगी। तो यहाँ पे बहुत सारे मुझे गिफ्ट मिले हैं जो कि मुझे कपड़े सबसे ज़्यादा पसंद आते हैं, गिफ्ट मिलता है। तो उसके बाद अभी हम लोग खाना खाने के लिए बैठ गए और मेरी देवरानी ने स्पेशल खाना बनाई है, पापड़ और गेहूं की तंदूरी रोटी, पनीर की भाजी, जीरा राइस, दाल फ्राई। बस हम लोग खा के निकल गए। और इस टाइम पे मैं आपको देवरानी को दिखा रही हूँ क्योंकि इसके पापा थे तो ड्रेस पहन के बाहर नहीं आती हैं, मतलब आते हैं लेकिन इतना ज़्यादा नहीं खड़े होते हैं, बस काम से काम होते हैं। तो बस मैं इसी के साथ में ब्लॉग का यहीं पे एंड करी। हम लोग जा रहे हैं अपने घर पे खाना खा के सोने के लिए। अगर वीडियो आप सबको थोड़ा सा पसंद आया तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाना ना भूलना। जय माता की, राधे।